Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to SamaaPodcast. आज अगर हम बात करते हैं pcb की, तो pcb ने अभी रिसेंटली मिस्टर salman butt को इंडक्ट किया है एज अ कंसल्टेंट। इस पर बहुत तनकीद हो रही है, हर कोई इस फैसले से खुश नहीं है। लेकिन देखिए, अगर बात की जाए muhammad asif की या muhammad amir की, तो muhammad amir को देखिए, he, he had a comeback in the cricket team and everyone accepted that. Even Ramiz Raja की स्टेटमेंट थी कि अगर बाकी क्रिकेटर्स को कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग ने अगर जाना है तो चले जाएं, लेकिन ये तो इस तरह ही आ गए वापस, इनका कमबैक हो गया तो जस्ट डील विद it. मतलब muhammad amir को वार्म हार्टेडली welcome किया गया था। अब अगर बात करी जाए मिस्टर salman butt की, तो ये वही केस था तीनों का spot fixing का, जिसमें muhammad asif थे, muhammad amir थे एंड मिस्टर salman butt भी थे। तीनों पे इल्ज़ामात बराबर के लगे थे। muhammad asif नहीं, muhammad amir की तो muhammad amir की बात करूँ, उनका तो कमबैक हो गया। muhammad asif ने ठीक है, उन्होंने अपना एक साइड ट्रैक कर लिया है। लेकिन अब salman butt अगर आ ही गए हैं, क्रिकेटर बन के तो नहीं आए ना, नेशनल टीम में तो नहीं खेल रहे ना, एज अ कंसल्टेंट ही आए ना इतने सालों बाद, तो अब तनकीद करना तो मेरे ख्याल से नहीं बनता। इतनी एक्सेप्टेंस तो होनी चाहिए थी। कहाँ spot fixing का 2010 का केस अब तो ख़त्म हो चुका है। मेरे ख्याल से अगर कोई चीज़ हो गई है पास्ट में और उसके ऊपर लगे हुए जो इल्ज़ामात है या जो सज़ाएं उन्होंने वो काट ली है, तो people learn from their mistakes. I think everyone should be given a second chance. Everyone on earth should be given a second chance, चाहे वो जो सा मर्जी फील्ड हो या जो सा मर्जी रिलेशन हो। अब बात की जाती है तनकीद होने पे, तो ये क्यों हो रही है? ऐसा कंसल्टेंट अगर कोई आ ही गया है तो ठीक है, एक्सेप्ट कर ली जाए। क्या कहते हैं? मैं senior journalist mister Abdul Sattar Khan साहब से पूछूंगी कि मुझे बताएं, तनकीद बनती तो नहीं है अब अब तनकीद किस बात पे हो रही है,
तनकीद जो हो रही है वो बिल्कुल ठीक है।
कैसे?
जो जिस बात पे इन तीनों को सज़ा मिली थी और सज़ा देने वाली जो मजाज अथॉरिटी थी, और फिर उसके बाद बरतानिया की अदालत में हुआ, गलती तो थी इनकी, इनका तो हो गया, इनको सज़ा मिल गई, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब ये देखने वाली बात है जो किसी ने आज तक नहीं देखी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसे हम आईसीसी कहते हैं, उसके किसी ने मामलात परखे इस मामले पे, और आईसीसी का जो एंटी करप्शन यूनिट है उसके मामलात किसी ने परखे इसी मामले में, और उसके बाद जो बरतानिया की अदालत का फ़ैसला आया उसमें क्या खामियां थीं, क्या डेफिशिएंसीज थीं।
जी,
ये क्या उसमें इबहाम था, क्या कन्फ्यूजन थी, क्लैरिटी बहुत सारे मामलों में नहीं थी, इसकी तरफ कोई गया ही नहीं, सिरे से नहीं गया। वो सिर्फ और सिर्फ इन तीनों पे, salman butt, आमिर, Asif और मज़हर मजीद जो था, उस पे रहा कि जी इन्होंने तो लुटिया ही डबो दी, इन्होंने नाक कटवा दी, सारा कुछ हो गया। चलो ठीक है, इन्होंने नाक कटवा दी, लेकिन इनके नाक कटवाने के साथ साथ आईसीसी ने, एसीयू ने और बरतानिया की अदालत ने क्या किया, उसकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं गया, किसी ने उसको परखा ही नहीं जाके। सबसे पहले बात होती है कि एक लाख पचास हज़ार पाउंड, ब्रिटिश पाउंड, वो दिए गए मज़हर मजीद को। किसने दिए? मज़हर महमूद एक था, अंडर कवर रिपोर्टर था न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड का, उसने दिए कि जनाब मुझे कोई इन्फॉर्मेशन दें आप। और वो कैसे मिला था जाके मज़हर मजीद को? वो मिला था कि I am the representative of the betting syndicate. वो ट्रैप हो गया मज़हर मजीद, एक लाख पचास हज़ार पाउंड उसके सामने पड़ा हुआ है, ब्रिटिश पाउंड। वो ट्रैप हो गया। उसने कहा फिर कि जी फलाना फलाना खिलाड़ी तो मेरे अहकामात पे अमल करता है। और ये है कि तीन मुख्तलिफ ओवरों में, तीन मुख्तलिफ गेंदों में नो बॉल होगी, और ऐसा ही हो गया। अब ये उसके पास ऑडियो वीडियो कर रहा था वो, इनको पता ही नहीं चला कि वो ऑडियो वीडियो के साथ आया हुआ है। और ये छब्बीस दिसंबर, छब्बीस अगस्त दो हज़ार दस का वाक़या, तो छब्बीस अगस्त को मिलता है। छब्बीस अगस्त को दो बॉलें नौ बॉल होती हैं, तीसरी बॉल इसलिए नहीं होती छब्बीस अगस्त को कि बारिश हो जाती है, फिर वो तीसरी नौ बॉल जो है ना सत्ताईस को जाके होती है। उनतीस अगस्त को वो रिपोर्ट दे देता है, स्टोरी दे देता है। उनतीस अगस्त के बाद दो सितंबर दो हज़ार दस में, यानी कि चार दिन बाद ही I S I C C charge कर देती है इन तीनों खिलाड़ियों को कि जनाब इन्होंने तो spot fixing की है। पॉइंट आता है कि नौ बॉल पे बैटिंग हो सकती है कि नहीं हो सकती। नौ बॉल पे बैटिंग, सट्टेबाजी क्या बुक मेकर या बुकिया कबूल करता है कि नहीं करता?
हम्म।
ये बड़ा वैलिड पॉइंट था। उस जजमेंट में किसी एक जगह पे इसका जिक्र नहीं है कि तीन बॉल जो नौ बॉल हुई थी, जो इन्फॉर्मेशन थी जिसकी बुनियाद पर एक लाख पचास हज़ार पाउंड मज़हर मजीद को दिए गए थे, वो बेट कहाँ हुए? लंदन में लीगल बुक मेकर होते हैं, लंदन का बुकिया लीगल बुक मेकर है, उसके पास होता तो आईसीसी उस मैच का सारे की सारी बैटिंग मंगवा सकती है, सारा रिकॉर्ड मंगवा सकती है जिस पर उनको शक हो।
उसके बाद आया था इंडिया की इलीगल बुक मेकर्स, बुकिए, बहुत बड़ी दुनिया है। इंडिया का इलीगल बुक मेकर हो या लंदन का लीगल बुक मेकर हो, वो नो बॉल पे बैटिंग नहीं लेता। ये उन लोगों को पता है जो सट्टेबाजी की दुनिया को जानते हैं या बुक मेकर्स की दुनिया को जानते हैं, बुकियों की दुनिया को जानते हैं, ये उनको पता है। आम बंदे को नहीं पता कि नो बॉल पे भी बैटिंग होती है और बैटिंग एक्सेप्ट की जाती है। एक लाख पचास हज़ार पाउंड दो हज़ार दस में अगर इंडिया के रुपए लिए जाएं तो इकहत्तर रुपए बनते थे इंडिया के एक ब्रिटिश पाउंड पे, तो उसी लिहाज से ये एक लाख पचास हज़ार पाउंड कोई करोड़ रुपए के करीब हो गए। पाकिस्तान के एक सौ बत्तीस रुपए थे उस वक्त एक ब्रिटिश पाउंड के बराबर, तो पाकिस्तान के दो करोड़ रुपए बनते हैं ये। अब ये बात बड़ी हैरत की बात है कि हंसी भी निकल जाती है, लोग कहेंगे ये हंस क्यों रहा है। हंसी इस बात पे निकल जाती कि एक करोड़ रुपया इंडिया और दो करोड़ रुपया पाकिस्तानी। ये एक करोड़ दो करोड़ रुपया किस बुक मेकर ने एक्सेप्ट करने थे नो बॉल के ऊपर? पंटर जाता है और पंटर कहता है कि जी ये तीसरा ओवर है, इसकी पहली बॉल नो बॉल होगी, ये जी छठा ओवर है, इसकी दसवीं बॉल होगी, ये दसवां ओवर है, इसका पांचवीं बॉल नो बॉल होगी। वो बुक मेकर बुकिया मुझे दुनिया में एक निकाल के दिखा लो जो इतना ही बेवकूफ़ है, जो इतना ही गधा है कि एक बंदा पंटर उसके पास स्पेसिफिक बुक बुक पे आ रहा है, वो ओवर का नाम ले रहा है कि जी तीसरा ओवर है, इसकी तीसरी गेंद है, ये छठा ओवर है, इसकी दसवीं गेंद है, दसवां ओवर है, इसकी छठवीं गेंद है। यार कौन सा बुक मेकर इस तरह से आपकी बेट लेगा? वो कहेगा यार भाईजान आप मा-, माफ़ करें, पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ आ रहे हो, आप कोई और जगह पे जाएं। नो बॉल पे पूरी दुनिया में एक लाख पचास हज़ार पाउंड बेट हो ही नहीं सकते, सट्टेबाजी हो ही नहीं सकती, चाहे वो लीगल बुकिया है या इलीगल बुकिया है। वो एक लाख पचास हज़ार पाउंड यानी कि एक करोड़ रुपए इंडिया का और पाकिस्तानी दो करोड़ रुपए, वो नो बॉल पे कैसे लेगा? ये तो बिल्कुल मत मारने वाली बात है ना। लोगों की तो मत इस वजह से वजह होती है कि लोगों को दुनिया का पता ही नहीं, सट्टेबाजी की दुनिया की, बुकिया की दुनिया का। वो तो सुनते हैं और नहीं ये हुआ होगा, भाई कैसे हुआ होगा भाई। दुनिया जहां में करोड़ों अरबों रुपए की बैटिंग होती है, सट्टेबाजी होती है, वो नो बॉल कहाँ से आ गया जो सट्टेबाजी में आया था? और वो कौन सा बुकिया होगा जो नो बॉल पे जाके आपकी सट्टेबाजी एक्सेप्ट कर लेगा यार? वो मेरी तरह का बंदा तो नहीं कि सत्तार खान ने आज उसको पैसे उसके पास अचानक बहुत सारे आ गए हैं, आज उसने बुक खोल ली है कि बुक में बहुत पैसा है।
वो सत्तार खान भी नहीं लेगा जो आज ही बैठा है, पहला उसका घंटा है, उसका पहला मैच है, वो नो बॉल के ऊपर एक लाख पचास हजार पाउंड की बेट नहीं लेगा। पता नहीं हम किस दुनिया में रहते हैं। ये बात हो गई। अब जजमेंट में ये बात तहरीर है, जज साहब जजमेंट में ये बात तहरीर कर रहे हैं कि जी an individual can earn forty thousand pound to fifty thousand pound on a no ball, causing bookmaker losing heavy amount by a cheating punter. अब ये अजीब सी बात है कि वो अदालत ने ये कहाँ से गेज कर लिया कि एक पंटर चालीस हज़ार पाउंड से पचास हज़ार पाउंड एक नो बॉल पे कमा सकता है और बुक बुकिए को बैटिंग करके बुकिए का कबाड़ा कर सकता है। कहाँ से इंफॉर्मेशन ली? ये तीन बॉल कहाँ पर बैट हुए थे? ये तीन नो बॉल कहाँ पर बैट हुए थे? उसके बाद अदालत एक अपने ही फैसले में लिखती है कि दो से तीन साल तक ये तीनों प्लेयर salman butt, आमिर और आसिफ, इनकी कॉल डिटेल्स हमारे पास हैं, टेलीफोन मोबाइल की कॉल डिटेल्स हमारे पास हैं, जिसमें ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करते रहे हैं दिल्ली में, इंडिया में और दुबई में। किस मामले में पास ऑन करते रहे इंफॉर्मेशन? वो सट्टेबाजी या बैटिंग एक्टिविटी के हवाले से। अब ज़रा अदालत से पूछा जाता है कि आपके पास मोबाइल की, टेलीफोन की कॉल डिटेल्स आ गई हैं, आप सुन रहे हैं कि सलमान बात कर रहा है दिल्ली में, इंडिया में, बॉम्बे में, और ये salman butt है, ये बम्बई में बात कर रहा है, या आमिर है या आसिफ है, ये बात किस बात, क्या बात कर रहे होंगे? यही बात कर रहे होंगे ना, फलाना मैच है, फलाने मैच में ये हो जाएगा और मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ और मेरा हिस्सा मुझे बता दीजिएगा।
ठीक है।
तो अदालत उसके साथ वो तो बहुत बड़ा इशू बनता। ये तो सिर्फ तीन नो बॉल्स थी और सिर्फ और सिर्फ एक लाख पचास हज़ार पाउंड थे। वो जो अदालत कह रही है कि दो से तीन साल ये इंडिया में और दुबई में कॉल डिटेल्स हैं, तो अदालत हमें बता दी कि किस किस को फ़ोन किया जा रहा था, वो कौन लोग थे जिनको ये फ़ोन कर रहे थे, उनके नाम क्या थे, और वो फ़ोन पे जो इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहे थे वो इंफॉर्मेशन क्या थी। आप कह रहे हैं सट्टेबाजी के हवाले से इंफॉर्मेशन थी, everything revolving around betting related activities. तो बताएं तो सही, दो तीन साल में तो आप खुदा की कसम इससे बड़ा स्कैंडल नहीं आ सकता था, तारीख में इससे बड़ा स्कैंडल आज तक ना आ सकता।
अब उसका रिकॉर्ड ही कोई नहीं है, लेकिन अदालत कह रही है। लेकिन अदालत किस बेस पे कह रही है? अदालत तो सबूत के बगैर, शवाहिद के बाद बगैर, इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस के बगैर वो कोई बात नहीं करती होती। वो हमारी तरह की नहीं कि मुंह उठा के बात कर दी। अदालत है, फैसला दे रही है, वो कर रही है।
तो फिर अब ये देखें ना, ठीक है।
उसके बाद ये हुआ ना, ये क्यों हुआ, ऐसी गलती क्यों हुई बरतानवी की अदालत से? हुआ ये था कि 2000 में एक match fixing का स्कैंडल आया था और इंडिया की सीबीआई ने उसको इन्वेस्टिगेट किया था। पूरी दुनिया में आज तक माना जाता है कि उससे बेहतरीन कॉम्प्रिहेंसिव इंक्वायरी आज तक नहीं हुई। उसमें दुनिया जहां में जहां जहां क्रिकेट खेली जाती है उनके खिलाड़ियों के नाम आ गए थे। अब इंडिया का ये था कि इंडिया की जो जुरिस्डिक्शन थी वो सिर्फ इंडियन प्लेयर्स थे, जो नॉन इंडियन प्लेयर्स थे वो सीबीआई की जुरिस्डिक्शन नहीं थी। तो उस वक्त था इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो एंटी करप्शन यूनिट है उसका हेड था पॉल कॉन्डन। पॉल कॉन्डन गया था इंडिया, और फिर पॉल कॉन्डन के इंडिया जाने की वजह से बाकी जितने ममालिक थे उसमें पाकिस्तान भी आता है जहाँ क्रिकेट खेली जाती है, वहाँ इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई थी। अब वहाँ पर उसकी मीटिंगें होती थी, पॉल कॉन्डन की मीटिंगें होती थी सीबीआई ऑफिशियल से जिन्होंने वो इंक्वायरी तैयार की थी। उनमें से दो अफसर थे जो रिटायर हो गए, उनको फिर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की एंटी करप्शन यूनिट ने नौकरी की ऑफर कर दी, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और वो जाके एंटी करप्शन यूनिट में नौकरी शुरू कर दी, क्योंकि उनके क्रेडिट में था कि दुनिया की सबसे बड़ी match fixing match fixing की इंक्वायरी उन्होंने की थी। जो नंबर वन बंदा था ना, top of the man, top of top of CBI की स्पेशल जो रिपोर्ट थी उसका जो ऑथर था उसने इनकार कर दिया था, उसने नौकरी नहीं एक्सेप्ट की थी। उसकी कोई वजूहात वही जानता होगा, हमें तो नहीं पता। अब वो दो बंदों ने फिर अदालत की मदद की ये बताने में कि जनाब नो बॉल पे बैटिंग होती है। अब ये नहीं पता कि वो सीबीआई के ऑफिशियल जब आप इतनी बड़ी इंक्वायरी कर रहे हैं और इतनी कमाल की इंक्वायरी कर रहे हैं जिसकी दुनिया भर में दाग बैठ गई और दुनिया भर के जितने भी क्रिकेट बोर्ड थे जहाँ क्रिकेट खेली जाती थी उन्होंने भी अपनी अपनी जगह पर इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी शुरू कर दी थी, जिसके ताने बाने सीबीआई की इंक्वायरी से निकल रहे थे। अब वो लोग इस तरह की कैसे कर सकते हैं, ये भी बड़ी अजीब सी बात है। क्या अदालत को नहीं पता चला? अदालत बड़े आराम के साथ, बड़े आराम के साथ, बड़ी सहूलत के साथ, इतनी सहूलत इतने आराम के साथ मैं नहीं कर सकता बात जितनी आराम और सहूलत के साथ बरतानिया की अदालत कर सकती थी कि अभी लीगल बुक मेकर हैं, उनको बुला के पूछते कि भाई नो बॉल पे बैटिंग होती है कि नहीं होती, बुक मेकर बुकिया एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता उस बैटिंग को, तो आपको पता चल जाता। और फिर साथ साथ ये है कि एक लाख पचास हज़ार पाउंड हैवी बिग अमाउंट, इंग्लैंड का जो लीगल बुक मेकर है ना, वहाँ अगर आप बैटिंग का जाके देखें ना कि वहाँ प्रैक्टिस क्या होती है, दस डॉलर, बीस डॉलर, दस पाउंड, बीस पाउंड, पचास पाउंड, सौ पाउंड, दो सौ पाउंड, तीन सौ पाउंड, चार सौ पाउंड, ये है एक लाख पंजाह हज़ार पाउंड। एक नो बॉल पे स्पेसिफिक तीन ओवर हैं और उस तीन स्पेसिफिक ओवर्स की तीन गेंदें हैं, वो कैसे हो सकता है? वो पागल तो नहीं, क्या हमने पागल समझ लिया कि दुनिया भर के बुकिए जो मेरे ख्याल में बहुत, मेरी नज़र में बड़ी इंटेलिजेंट और बहुत ही सुपर क्लास की इंटेलिजेंट सेगमेंट होता है सोसाइटी का बुकिया, हमने बुकियों को बेवकूफ़ समझ लिया कि जी उसने बेट एक्सेप्ट कर ली होगी। नो बॉल की किसी जजमेंट में, वो जो बरतानिया की अदालत थी उसकी जजमेंट में नो बॉल की बैटिंग का कुछ जिक्र ही नहीं है कि ये बैट हुआ था, बस ये कहा जा रहा है।
चले ठीक है, अच्छा चलें फिर इसके आगे हम चलते हैं। मुझे ये बताइए कि ये तो चले हो गया ना, it's part of the history now. What I need to know,
Part of the history, no no no, part of the history relate your
current situation, all right.
आज की Situation and फ्यूचर के साथ।
मेरा सवाल सुनिए, ठीक है
ये नहीं हो सकता कि क्राइम हो गया तो आप कहें माजी है भूल जाओ।
ठीक है। अब मेरा सवाल ये है आपसे, muhammad amir ने भी तो कम बैक किया ना, एक्सेप्टेंस हुई उसकी, it's been it's been years now. तो अब एज ए कंसल्टेंट क्या है, कंसल्टेंट ही है ना, कि क्या ये चल क्या रहा है pcb में? मैं तो हैरान हूँ। पहले ज़का अशरफ आते हैं, who is not even relevant to the position he is been hired for. Recently पर डायरेक्टर बन जाते हैं मोहम्मद हफीज़, ऑस्ट्रेलिया जाके पता चलता है वो पहले से इंडक्टेड है, अनाउंसमेंट्स इश्तहारात बाद में जा रही हैं। मतलब pcb, क्या pcb अपने साथ ही खेल रहा है या pcb जोन आउट है आजकल? क्या चल क्या रहा है, मुझे तो समझ नहीं आती। salman butt का बन जाना चाहिए था, अच्छी बात है। He had been trying hard for last many years, क्योंकि ठीक है वो एक केस हुआ, वो मसला हुआ, लेकिन दोबारा he wanted to come back into the cricket team. But now if he is been inducted as a consultant, what's the point? What's the point of all this drama?
आप क्या समझती हैं कि कंसल्टेंट कोई चपरासी होता है, कंसल्टेंट कोई क्लर्क होता है, कंसल्टेंट कोई चौकीदार होता है?
मैंने आपको ये तो नहीं कहा, मैंने आपसे ऐसी कोई बात तो नहीं की। muhammad amir क्या बनकर आया था क्रिकेट टीम में, कम बैक हुआ था तो क्या किया था उसने, मुझे आप ज़रा ये बता दें प्लीज़। किस पोजीशन पे आए थे वो जब दोबारा वापस आए थे, when he had a come back, what was he? Chairman, director और a cricketer? I want, I just want to,
चलो ठीक है जी, आपकी बात मान ली जाती है क्योंकि आपकी बात माने बगैर चारा कोई नहीं होता। जो सट्टेबाजी का हम पे इल्ज़ाम लगा हुआ है, बड़े अरसे से लगा हुआ है, पूरी दुनिया के जहाँ जहाँ क्रिकेट होती है या पाकिस्तान को पसंद नहीं किया जाता या किसी वजह से पाकिस्तान पे तनकीद आती है, तो ये 2010 का ये spot fixing का केस था जिसमें वाकई हम कमज़ोर हुए।
है ना, मैं ये बात कर रही हूँ।
अब उस spot fixing के हवाले से हमारी बात हो रही थी, आगे चल के ये है, अब उसको कंसल्टेंट अगर रख लिया जाता है तो ऑब्वियस बात है कि एतराज़ तो आएगा। अब एतराज़ का हम ये ऐसा एतराज़ है कि जिसके जवाब में हम कुछ कह नहीं सकते। हम ये नहीं कह सकते कि ठीक है सलमान असलम को कंसल्टेंट ले लिया, बिल्कुल ठीक लिया, हम ये नहीं कह सकते। हम कह सकते हैं कि जी क्रिकेट बोर्ड ने समझा होगा कि salman butt एक हमारा असासा साबित हो सकता है, उसको कंसल्टेंट लिया गया। कंसल्टेंट किसका लिया गया? वो भाई क्रिकेट बोर्ड में चीफ सिलेक्टर एक हैं जो कि बहुत पाकिस्तान का वो बॉलर है जिन्हें पीएसएल में सबसे ज़्यादा विकटें ली थी और बाद में वो केयर टेकर मिनिस्टर भी बन गए थे, जो अब की केयर टेकर इस वक्त जो चल रही है पंजाब की जो चल रही है उसमें केयर टेकर वो मिनिस्टर भी बन गए और पाकिस्तान का बहुत बड़ा बॉलर रहा, ठीक है।
जी। हाँ जी। हम्म।
उसके ये कंसल्टेंट तीन लोग हुए हैं, salman butt के अलावा दो और भी हुए हैं जो रिटायर्ड, जिन्होंने क्रिकेट खेलना छोड़ दी, जिसमें कामरान अकमल, जिसको गालिबन आप पसंद करती होंगी या नहीं करती होंगी मुझे नहीं पता, लेकिन कामरान अकमल भी एक बहुत बड़ा प्लेयर रहा है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम का। अब ये तीन कंसल्टेंट उन्होंने लिए, ठीक है। अब ये तीन कंसल्टेंट लेके अब pcb ने पता नहीं क्या सोचा होगा, हर दौर में किसी ना किसी को चीफ सिलेक्टर, चीफ कोच लिया जाता है, फिर आगे उनका कंसल्टेंट लिया जाता है। हर दौर में रहा है, क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड में ये रहा है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में ये रहा है। इस मर्तबा भी आके हुआ है कि चीफ सिलेक्टर भी हुआ, चीफ कोच भी रख लिया गया। चीफ कोच है हफीज़। हफीज़ के बारे में नवाज, ये सरफराज नवाज जो है, अपना दोस्त है, लंदन में रहता है, तो आज उसने एक बात की है कि इसको इस्तीफ़ा देना चाहिए, क्योंकि हफीज़ ने किसी ज़माने में कहा था कि मैं ऐसे सेटअप का हिस्सा नहीं बनूंगा जिसमें टेंटेड पर्सनैलिटीज़ आएंगी, ठीक है, डूबियस क्रीडेंशियल्स वाली पर्सनैलिटी आएंगी, match fixing वाले लोग रखे जाएंगे, spot fixing वाले लोग रखे जाएंगे। उसकी बुनियाद पर उसने कहा कि यार तुम्हें तो इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। इसमें ये बात कि आप अगर आपका माजी ठीक नहीं है, दागदार है, फिर अवॉइड करना चाहिए। माजी दागदार होना, मगर मेरा माजी दागदार है तो बड़ा मुश्किल होगा मेरे लिए जस्टिफाई करना स्क्रीन के आगे आके बैठने का।
ठीक है।
हो सकता है मेरे साथ ज़्यादती हो गई हो। अब ये जो तीन प्लेयर थे इनके हवाले से बात हुई है तो इनको तो सज़ा मिल गई, लेकिन जो जो आईसीसी है उसकी तरफ किसी ने नहीं देखा, आईसीसी जो एंटी करप्शन यूनिट है उसकी तरफ किसी ने नहीं देखा, और बरतानिया की अदालत है उसका जो फैसला आया जिसमें खामियां हैं, डिस्क्रिपेंसीज है, उसको किसी ने नहीं देखा। हर बंदा ये बात कर रहा है जो इस वक्त तनकीद हो रही है इन तीन प्लेयरों पर और salman butt के कंसल्टेंट बनने के बाद जो उस तनकीद में तेज़ी आई है, किसी को नहीं पता कि यार ये जो तीन no ball थे, अच्छा अब उसमें क्या है, मज़हर मजीद एक लाख ਪੰਜਾਹ हज़ार पाउंड। मज़हर मजीद का लंदन में घर है 1.8 मिल ब्रिटिश मिलियन पाउंड का। लेकिन जब ये हो रहा था 2010 में, ये भी अदालत के रिकॉर्ड में है कि वो उस वक्त तक सात लाख ब्रिटिश पाउंड का मकरूज हो चुका था।
जी।
मज़हर मजीद एक 1.8 मिलियन पाउंड का घर रखने के बावजूद सात लाख पाउंड का मकरूज हो चुका हुआ था।
हम्म।
फिर ये बात मज़हर मजीद के दाएं बाएं से निकली कि मज़हर मजीद मैच फिक्सर्स को एक black and white categorical term में एक मैसेज देना चाहता था कि देखो कोई मैच फिक्स करना है तो मेरे साथ राब्ता करो, मेरे कंट्रोल में देखो कैसे कैसे प्लेयर हैं, कैसे कैसे बॉलर हैं, मैं नो बॉल करा सकता हूँ और नो बॉल हुई। ये उसका मैसेज था अंडरवर्ल्ड को या मैच फिक्सर्स को कि यार मेरी तरफ तवज्जो दो, क्योंकि अंडरवर्ल्ड और मैच फिक्सर उसकी तरफ तवज्जो देते हैं जिसके ज़ेरे साया ज़ेरे असर खिलाड़ी होते हैं।
हाँ। जी।
मज़हर मजीद ने वो साबित कर दिया था। अब मज़हर मजीद को नहीं पता था कि यार ये गले पड़ जाएगी, किसी और तरीके से गले पड़ जाएगी। उसके अलावा ये जो पैसे बरामद हुए, जो अदालत कहती है, अदालत से सवाल कर सकते हैं ना, आपका फैसला आया ना अदालत का, तो अदालत से सवाल किया जा सकता है।
हम्म। जी।
ये कंटेम्प्ट नहीं होती। जब आप प्रॉपर टेक्निकल तरीके से आते हो ना, ये कंटेम्प्ट नहीं होती। कंटेम्प्ट का ताल्लुक बिल्कुल डिफरेंट चीज़ों से है। कंटेम्प्ट में आपका लबो लहजा देखा जाता है, आपकी बॉडी लैंग्वेज देखी जाती है, आपका फेस एक्सप्रेशन देखा जाता है। ये टेक्निकली बात करते हो कि अगर ये हुआ था तो ये इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया गया, इस पर कोई कंटेम्प्ट नहीं होती। उसमें यह है कि जी चार हज़ार British pound mark notes, marked notes of British pound वो डिस्कवर किए गए थे इन प्लेयरों से, और उसके बाद एक प्लेयर के अकाउंट में तेरह हज़ार पाउंड थे और दूसरे प्लेयर के अकाउंट में तेईस हज़ार पाउंड थे। सवाल उठता है कि एक लाख पचास हज़ार पाउंड थे तो इतने पैसे बरामद हुए, चाहे उसका फिजिकल पोजीशन में थे, salman butt के पास थे, आसिफ के पास थे, इतने उसके अकाउंट में थे, इतने उसके, तो बाकी पैसे कहाँ गए? सवाल उठता है ना। एक लाख पचास हज़ार पाउंड है। उसके बाद फिर ये हुआ, जब फैसला आया तो ये हमेशा हर जगह पे होता है। फैसला आया तो ये कहा गया कि जनाब आप कंट्रीब्यूट करेंगे, आपके ख़िलाफ़ फैसला चला गया, प्रोसिक्यूशन फंड्स या प्रोसिक्यूशन कॉस्ट, उसका जिम्मेदारी पड़ती है जो जिसकी वजह से केस चलाया जाता है। प्रोसिक्यूशन कॉस्ट होती है, प्रोसिक्यूशन फंड होता है। तो अदालत ने कहा था कि आपने कंट्रीब्यूट करना, तो एक लाख पाउंड तीनों को, सबसे ज़्यादा मज़हर मजीद पे था, उससे कम salman butt पे था, और फिर उससे कम, लेकिन वो एक लाख पाउंड था।
हम्म। मोहम्मद।
तो बात तो एक लाख पचास हज़ार पाउंड की हो रही है, तो एक लाख पाउंड तो बाकी पचास हज़ार पाउंड।
अब ये सवाल ऐसे हैं। अब उसमें एक और सवाल उठता है कि जब ये सीबीआई से मुलाकातें हो रही थी पॉल कॉन्डन की इंडिया में, क्योंकि बहुत बड़ी इंक्वायरी हुई थी, इसको मैं ही मानता हूँ, मेरे पास भी वो इंक्वायरी पड़ी है, बहुत ऐसी इंक्वायरी हो नहीं सकती।
जी। हम्म।
match fixing में जो सीबीआई इंक्वायरी कर गई है ना, ये कोई नहीं कर, जिसकी वजह से हंसी क्रोनी भी उड़ गया यार, पता नहीं कौन बड़े से बड़ा प्लेयर जो था ना, बाकी तो बच गए, लेकिन हंसी क्रोनी बेचारा, उसकी किस्मत ख़राब थी कि उसकी डेथ हो गई। तो वहाँ पे जब इनकी मुलाकात होती है तो सीबीआई फिर पॉल कॉन्डन को, आईसीसी को और आईसीसी के एंटी करप्शन यूनिट को बताती है कि ये जो बैटिंग में टर्निंग पॉइंट आया, सट्टेबाजी में टर्निंग पॉइंट आया, वो आया था जब 1978 में पाकिस्तान और इंडिया के क्रिकेट मैच रिज्यूम हुए थे, resumption of the cricket matches between Pakistan and India. India की टीम पाकिस्तान आई थी और उस वहाँ से कैरियर शुरू हुआ था, डेब्यू था कपिल देव का। कपिल देव ने अपना डेब्यू वहाँ से शुरू किया था। वो कहते हैं कि ये मैच थे जिसकी वजह से it was a turning point, जो सट्टेबाजी की दुनिया चली है ना, निकली है और उसमें एक ख़ास किस्म का रेज आया, वो कहते हैं कि वो मैचेस थे।
हम्म।
उसके बाद और मैचेस हुए, बाकी मैचेस के ये सीबीआई बता रही है आईसीसी को, ये सीबीआई आईसीसी को बता रही है 2010 में कि 1978 में जब रिज्यूम हुआ था, जब क्रिकेट इंडिया की और पाकिस्तान के क्रिकेट मैचेस दोबारा बहाल हुए थे, तो उन्होंने कहा था कि that was the turning point.
ठीक है।
हालांकि बहुत और जा, जाके देखा जाए तो बाद में जो इंडिया जीता था 1983 में वर्ल्ड कप जीता था, that was also a turning point. फिर बुखातर ने जो शारजा में मैच शुरू किए थे, that was also a turning point. तो ग्रेजुअली फिर उसके वॉल्यूम में इजाफा होना शुरू हुआ, हुजम में इजाफा होना शुरू हुआ, फिर match fixing का एक बाकायदा ट्रेंड सेट होना शुरू हो गया।
चलिए, मैं समझती हूँ, मैं मानती हूँ कि तनकीद जायज़ है, लेकिन ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि तनकीद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इतने सालों बाद कोई कम बैक कर रहा है, भाई नेशनल टीम में तो नहीं आए ना, उन्होंने मेहनत भी की, उन्होंने डोमेस्टिक भी खेला, लेकिन उनको नहीं मौका मिला। It's okay. आप लोग की क्या ओपिनियन है? हम लोग सिर्फ शेयर करें, हम लोग बात करें, तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएं। वेयर एज ये तो इश्यूज़ और बातें चलती रहेगी। Till then just stay tuned with SamaaPodcast next episode. Bushra Khan's just leaving, but do not forget to share, like and subscribe at SamaaPodcast. Till then, just take good care of yourself. Bye bye.